वर्तमान खरीफ सीजन में भारतीय किसानों द्वारा धान, अरहर, मूंग, मक्का, सोयाबीन एवं मूंगफली जैसी फसलों की खेती को विशेष प्राथमिकता दिए जाने के कारण कपास के क्षेत्रफल में भारी गिरावट आ गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार केवल कर्नाटक एवं उड़ीसा में इसके उत्पादन क्षेत्र में मामूली बढ़ोतरी हुई, जबकि शेष सभी प्रमुख उत्पादक प्रांतों गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा एवं पंजाब में इसके बिजाई क्षेत्र में गिरावट आ गई। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि वर्तमान खरीफ सीजन में राष्ट्रीय स्तर पर कपास का कुल उत्पादन क्षेत्र 112.76 लाख हेक्टेयर तक ही पहुंच सका, जो पिछले साल के बिजाई क्षेत्र 123.71 लाख हेक्टेयर से 10.95 लाख हेक्टेयर या करीब 9 प्रतिशत कम रहा। यह रकबा पिछले पाँच साल के सामान्य औसत क्षेत्रफल एक सौ उनतीस दशमलव तीन चार लाख हेक्टेयर से भी बहुत पीछे रह गया। देश के तीन बड़े उत्पादक राज्यों गुजरात, महाराष्ट्र एवं तेलंगाना में बिजाई क्षेत्र घटने के साथ साथ बाढ़ वर्षा से भी कपास की फसल को नुकसान होने की सूचना मिल रही है। यही स्थिति मध्य प्रदेश एवं आंध्र प्रदेश की भी है। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार पिछले साल की तुलना में चालू खरीफ सीजन के दौरान कपास का उत्पादन क्षेत्र गुजरात में 26.79 लाख हेक्टेयर से लुढ़ककर 23.62 लाख हेक्टेयर, महाराष्ट्र में बयालीस दशमलव दो दो लाख हेक्टेयर से घटकर चालीस दशमलव सात पाँच लाख हेक्टेयर तथा तेलंगाना में अठारह दशमलव शून्य एक लाख हेक्टेयर से फिसलकर सत्रह दशमलव तीन नौ लाख हेक्टेयर रह गया। इसी तरह पिछले हफ्ते के दौरान कपास का रकबा मध्य प्रदेश में छह दशमलव पाँच शून्य लाख हेक्टेयर से गिरकर छह दशमलव एक चार लाख हेक्टेयर, हरियाणा में छह दशमलव छह पाँच लाख हेक्टेयर से लुढ़ककर चार दशमलव सात छह लाख हेक्टेयर, राजस्थान में सात दशमलव नौ शून्य लाख लाख हेक्टेयर से घटकर पाँच दशमलव एक नौ लाख हेक्टेयर तथा आंध्र प्रदेश में तीन दशमलव आठ शून्य लाख हेक्टेयर से फिसलकर तीन दशमलव सात एक लाख हेक्टेयर पर सिमट गया। पंजाब में भी यह दो दशमलव एक चार लाख हेक्टेयर से गिरकर एक दशमलव शून्य शून्य लाख हेक्टेयर पर अटक गया। कपास का उत्पादन क्षेत्र कर्नाटक में छह दशमलव सात चार लाख हेक्टेयर तथा उड़ीसा में दो दशमलव तीन छह लाख हेक्टेयर दर्ज किया गया, जो गत वर्ष से कुछ अधिक है। Bureau report, market times TV.